सुप्रभात छात्रों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आप सभी को कक्षा सात का पाठ चार पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Nasha. यह एक कहानी है, तो आइए जानें इसके माध्यम से लेखक हमें क्या बताना चाहते हैं। तो इसके लेखक मुंशी प्रेमचंद जी हैं, जो हमें बताना चाहते हैं कि हमें हमेशा सामर्थ्य के अनुसार परोपकार करना चाहिए, कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, सभी के साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। और इसका विचार विचारात्मक तथ्य यह है कि किसी भी व्यक्ति का आचरण उसके परिवेश की उपज होती है, या इंसान जैसे ही परिवेश में रहता है वैसे ही वो बन जाता है। तो आइए दो मित्रों के माध्यम से हम जानें कि किस प्रकार हमें हमारे परिवेश का असर पड़ता है। तो इसमें एक ईश्वरीय एक लड़का है है जो कि जमींदार का लड़का है, और एक गरीब लड़का है जो कि एक क्लर्क का बेटा है, है जिसके पास मेहनत मजदूरी के सिवा और कोई जायदाद नहीं है। वे दोनों परस्पर बह दोनों में परस्पर बहस होती रहती है। वे लड़का जो है जमींदार की बुराई करता है, उसे हिंसक पशु और खून चूसने वाली जोंक और वृक्षों की चोटी पर फूलने वाला बंझा कहता है। वह जमींदारों का पक्ष लेता है, ईश्वरीय जो है जमींदारों का पक्ष लेता है, पर स्वभावतः उसका पहलू कुछ कमज़ोर होता है, क्योंकि उसके पास जमींदारों के अनुकूल कोई दलील नहीं रहती है। यह कहना कि सभी मनुष्य बराबर नहीं होते, छोटे बड़े हमेशा होते रहते हैं और होते रहेंगे, लचर दलीलें रहती है। किसी मनुष्य या नैतिक नियम से इस व्यवसाय का औचित्य सिद्ध करना कठिन रहता है। तो लड़का इस वाद विवाद में गर्मा गर्मी में अक्सर तेज हो जाता है, लग दिल पे लगने वाली बातें कह जाता है, लेकिन ईश्वरीय हार कर भी मुस्कुराता रहता है। वो लेखक मैंने उसे कभी गर्म होते नहीं देखा। शायद इसका कारण यह था कि वह अपने पक्ष की कमजोरी समझता था। नौकरों से कभी भी ईश्वरीय सीधा मुंह बात तक नहीं करता था। अमीरों में जो एक बेदर्दी और उदंडता होती है, उसमें उसे उसमें भी ये सारी प्रचुर भाग थे। नौकरों ने बिस्तर लगाने में जरा भी देर कर दी, दूध ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा या गर्म हो गया, साइकिल अच्छी तरह साफ नहीं हुई तो आपे से बाहर हो जाता था। सुस्ती या बदतमीजी उसे जरा भी बर्दाश्त नहीं थी, पर दोस्तों के साथ और विशेषकर अपने इस दोस्तों के साथ वो हमेशा ही प्रेमपूर्वक व्यवहार करता था। यदि उसकी जगह लड़का होता तो शायद उसे भी वही कठोरता पैदा हो जाती जो उसमें थी, क्योंकि उसका लोक प्रेम सिद्धांत पर नहीं, निजी दशाओं पर टिका हुआ था। वह मेरी जगह होकर भी शायद अमीर ही रहता, क्योंकि वह प्रकृति में विलासी और ऐश्वर्य प्रिय था। अब की दशहरे छुट्टी में उसने निश्चय किया कि वो घर नहीं जाएगा। मेरे पास किराए के लिए रुपए न थे और मैं घर वालों को तकलीफ़ नहीं देना चाहता था, क्योंकि वो वो जानते थे कि उनके परिवार वाले अपनी हैसियत से ज़्यादा उनके लिए कर रहे हैं और इसके साथ ही परीक्षा का भी ख्याल था। अभी कुछ पढ़ना बाकी ही था और घर जाकर कौन पढ़ता है। बोर्डिंग हाउस में भूत की तरह अकेले पड़े रहने को भी जी नहीं चाहता था। इसलिए जब ईश्वरीय ने मुझसे अपने घर चलने का न्योता दिया तो बिना आग्रह के राजी हो गए। ईश्वरीय के साथ परीक्षा की तैयारी भी खूब हो जाएगी, क्योंकि वह अमीर होते हुए भी मेहनती और ज़हीन है। उन ईश्वरीय ने यह कहने के साथ साथ ये भी कहा कि वहाँ अगर जमींदार की निंदा की तो सब बिगड़ जाएगा और साथ ही साथ ईश्वरीय ईश्वरीय के घर वालों को भी बुरा लगेगा। वहाँ के लोग तो आसमियों पर ही दावे की शासन करते हैं और कि ईश्वर आसमियों को उनकी सेवा के लिए ही पैदा किया है, और आसमी भी वही समझता है कि अगर उसे सुझा दिया जाए कि जमींदार और आसमी में कोई मौलिक भेद नहीं तो जमींदारों का कहीं पता न लगेगा। पर लेखक कहते हैं कि अगर वो ऐसा समझते हैं तो ऐसा कुछ नहीं होगा। तो ईश्वरीय इसका जवाब लेखक पे ही छोड़ देता है कि वो अपनी विवेक से ही इसका हल करे। और इसके बाद वो लोग सेकंड क्लास के बस से अपना सफ़र करना चाहते हैं। सेकंड क्लास तो क्या, लेखक ने कभी इंटर क्लास में भी सफ़र नहीं किया था। अब सेकंड क्लास में सफ़र करने का जब सौभाग्य प्राप्त हुआ तो गाड़ी तो नौ बजे रात को रात को आती थी, पर यात्रा के हर्ष में वे शाम को ही स्टेशन जा पहुँचे। कुछ देर इधर उधर सैर करने के बाद रिफ्रेशमेंट रूम में जाकर कर उन लोगों ने भोजन किया। उनकी वेशभूषा और रंग ढंग से पारखी खानसामों को पहचानने में देर न लगी कि मालिक कौन और पिछलग्गू कौन, लेकिन न जाने क्यों उनको उनकी गुस्ताखी बुरी लग रही थी। पैसे ईश्वरीय की जेब से गए, शायद उनके पिता को जो वेतन मिलता था उससे ज़्यादा इन खानसामों को इनाम इकराम में मिल जाता हो। एक अठन्नी तो चलते समय ईश्वरीय ने ही दी, फिर भी लेखक उसे उन सभी को उसी तत्परता से विनय की प्रतीक्षा करता था जिससे कि ईश्वरीय की सेवा कर रहे थे। ईश्वरीय के हुक्म पर सब दौड़ लगाते थे, लेकिन कोई लेखक कोई चीज़ मांगते थे तो उतना उत्साह नहीं दिखाते थे। ईश्वरीय के हुक्म पर सब दौड़ जाते थे, इसलिए लेखक को भोजन में कुछ स्वाद न मिला या भेद उनके ध्यान में संपूर्ण रूप से अपनी ओर खींचे हुआ था। गाड़ी आई, दोनों सवार हुए। खानसामे ने ईश्वरीय को सलाम किया और उनकी ओर देखा तक नहीं। ईश्वरीय ने कहा, कितने तमीज़दार हैं ये सब, ये हमारे नौकर हैं हैं जो कि कोई काम अच्छे ढंग से नहीं करते। तो उन्होंने दांत खट्टे करते हुए कहा कि अगर तुम अपने नौकर को भी रोज़ इनाम दिया करोगे तो वो भी तमीज़दार हो जाएंगे। तो वो कहते हैं कि तो क्या तुम समझते हो या केवल इनाम की लालच में इतना अदब करते हैं? तो वो कहते हैं कि जी नहीं, कदापि नहीं, तमीज़ और अदब तो इनके रक्त में मिल गया। गाड़ी चली, डाक थी, प्रयाग से चली तो प्रयाग जाकर रुकी। एक आदमी ने उनका कमरा खोला तो लेखक चिल्ला उठे, दूसरा दर्जा है, सेकंड क्लास।
उस मुसाफिर ने डिब्बे के अंदर आकर उनकी ओर विचित्र अपेक्षा की उपेक्षा की दृष्टि से देखा और कहा, जी हाँ, सेवक भी इतना समझता है। वह बीच वाली बर्थ में बैठ गया। उनको बहुत लज्जा आई कि वो कह नहीं सकते। भोर होते होते वे लोग मुरादाबाद पहुंचे। स्टेशन पर एक आदमी उनका स्वागत करने के लिए खड़े थे। दो भद्र पुरुष थे, पांच बेगार। बेगारों ने उनका सामान उठाया। दोनों पीछे पीछे चले। एक मुसलमान था रियासत अली और दूसरा ब्राह्मण था राम हरख। दोनों ने उसे उन्हें अपरिचित नेत्रों से देखा, मानो कह रहे हो तुम कौवे होकर हंस के साथ कैसे। रियासत अली ने ईश्वरीय से पूछा, यह बाबू साहब क्या आपके साथ रहते हैं? ईश्वरीय ने जवाब दिया, हाँ, साथ पढ़ते भी हैं और साथ रहते भी हैं। यो कहिए कि आप ही की बदौलत मैं इलाहाबाद में पढ़ा हूँ, नहीं तो कब का लखनऊ चला आया होता। अब की बार मैं इन्हें घसीट लाया हूँ। इनके घर से तार आ चुके थे, मगर मैंने इनका इनकारी जवाब दिलवा दिए। आखिरी तार तो अर्जेंट था, उसकी फीस चार आने प्रति शब्द थी, पर यहाँ से उसका जवाब भी इनकारी होगा। दोनों सज्जनों ने उनकी ओर चकित नेत्रों से देखा, आतंकित हो जाने की चेष्टा करते हुए जान पड़े। ईश्वरीय ने शंका निवारण की, महात्मा। रियासत अली ने अर्ध शंका से स्वर में कहा, लेकिन आप बड़े सादे लिबास में रहते हैं। ईश्वरीय ने शंका निवारण की, महात्मा गांधी के भक्त हैं साहब, खद्दर के सिवा और कुछ पहनते ही नहीं। पुराने सारे कपड़े जला, यूं कहो कि राजा हैं। ढाई लाख सालाना की रियासत है, पर आपकी सूरत देखो तो मालूम होता है अभी अनाथालय से निकल आए हैं। रा, राम हरख बोले, अमीरों का ऐसा स्वभाव बहुत कम देखने में आता है, कोई भाप नहीं सकता। रियासत अली ने समर्थ किया, अपने महाराज चंगाली को देख देखा होता तो दांतों तले उंगली दबाते। एक गाढ़े की मिजा मिर्जई और चमरौधा जूता पहने बाजार में घूमा करते थे। सुनते हैं एक बार बेगार में पकड़े गए और उन्होंने दस लाख से कॉलेज खोल दिया। मैंने मन में मैं मन में कटा जा रहा था, पर न जाने क्या बात थी कि यह सफ़ेद झूठ उस वक्त मुझे हर्षप्रद न जान पड़ा। उसने प्रत्येक वाक्य के साथ मन में उस कल्पित वैभव के समीपतर आता जाता था। वे सह सहसवार नहीं हूँ। हाँ, लड़कपन में कई बार लद्दू घोड़ों पर सवार हुआ हूँ। यह देखा तो कलानरास घोड़े हमारे लिए तैयार खड़े थे। उनकी तो जान ही निकल गई। सवार हुआ तो हुआ पर बिटियां कांप रही थीं। उन्होंने चेहरे पर शिकन न पड़ने दिया। घोड़ों को ईश्वरीय के पीछे डाल दिया। खैरियत हो तो यह हुई कि ईश्वरीय ने घोड़े को तेज न किया, वरना शायद वे हाथ पैर तुड़वाकर लौटते। संभव है ईश्वरीय ने समझ लिया हो कि यह कितने पानी में है। ईश्वरीय का घर क्या था, किला।
बड़े इमाम बड़े का सा फाटक, द्वार पर पहरेदार, टहलता हुआ नौकर का कोई हिसाब नहीं, पर एक हाथी बंधा हुआ ईश्वरीय ने अपने पिता, चाचा, ताऊ आदि सभी से उनका परिचय करवाया और उसी अतिशयोक्ति के साथ ऐसी हवा बांधी कि कुछ ना पूछिए। नौकर चाकर ही नहीं, घर के लोग भी उनका सम्मान करने लगे। देहात के जमींदार लाखों का मुनाफा, मगर पुलिस कांस्टेबल को भी अफसर समझने वाले कई महाशय तो उन्हें हुजूर हुजूर करने लगे। जब जरा एकांत हुआ तो उन्होंने ईश्वरीय से कहा, तुम बड़े शैतान हो यार, मेरी मिट्टी क्यों पलीत करते हो? ये पाठ यहीं पे समाप्त होता है। आप सभी को इस पाठ का पाठ का दूसरा पार्ट मैं दूसरे वीडियो में बताऊंगी। धन्यवाद।